Hello friends, welcome in Rashmi's kitchen. बच्चों के लिए स्पेशल रेसिपी आज मैं लेकर आई हूँ, वेजिटेबल masala maggi. खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। आप इसे एक बार बच्चों को बनाकर खिलाएंगे तो वो इसे बार-बार बनाने को कहेंगे। शाम की छोटी-मोटी भूख हो तो इसे बनाएं और गर्मा-गर्म खाएं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। इसे बनाने के लिए मेरे पूरे वीडियो को ध्यान से देखें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए बच्चों के लिए स्पेशल रेसिपी बनाती हूँ। वेजिटेबल masala maggi बनाने के लिए पैन को गर्म करें, इसमें दो से तीन टेबल स्पून देसी घी डालें। मैं सजेस्ट करूँगी कि आप ये रेसिपी देसी घी में ही बनाएं, ये बच्चों के लिए न्यूट्रिशियस भी है। वैसे आप इसे रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। घी गर्म हो गया है, इसमें दो लहसुन की कलियां और आधा इंच अदरक को छीलकर छोटे टुकड़ों में काट के डाली हूँ और एक हरी मिर्च को मैं छोटे टुकड़ों में काट कर डाल रही हूँ। यदि तीखा एकदम पसंद नहीं है तो हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को कुछ सेकंड भूनने के बाद एक प्याज को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर डाल दें और इसे गोल्डन होने तक लो टू मीडियम फ्लेम पे भूनें। प्याज गोल्डन हो गया है। अब इसमें सारे वेजिटेबल्स डाल लें जो भी आपको पसंद हो। मैं यहाँ पे गाजर डाली हूँ, एक गाजर को छोटे टुकड़ों में काट के रखी हूँ, आधा शिमला मिर्च और एक टमाटर डाल दी। मिक्स कर दूँगी। थर्टी सेकेंड तक सारे वेजिटेबल्स को लो टू मीडियम फ्लेम पे भून लें लगातार चलाते हुए। अब इसमें नमक डाल दें टेस्ट के अनुसार। नमक थोड़ा ध्यान से डालें क्योंकि मैगी के टेस्ट मेकर में भी नमक होता है। मिक्स कर दें और इसे टमाटर के सॉफ्ट होने तक ढक के लो फ्लेम पे पकाएं। चार से पाँच मिनट तक पकाने के बाद ये देखिए टमाटर सॉफ्ट हो गया है और सारे वेजिटेबल्स भी अच्छे से पक गए हैं। अब फ्लेम को एकदम लो पे करके इसमें सूखे मसाले डालें। सबसे पहले एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर डालें, आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालें। इससे मैगी तीखा नहीं होगा, इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच धनिया का पाउडर डालें और एक चौथाई छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर डाल दें। और अब एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला का पाउडर डाल दें। अच्छे से मिक्स कर दें और लो फ्लेम पे थर्टी सेकेंड से एक मिनट तक इसे भून लें। एक दो मिनट तक मसालों और वेजिटेबल्स को अच्छे से भूनने के बाद इसमें मैगी का टेस्ट मेकर डाल दें। मैं यहाँ पे दो मैगी बना रही हूँ तो दो टेस्ट मेकर डाल दी। टेस्ट मेकर मसाला से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अच्छे से मिक्स कर दें।
अब इसमें पानी मैं इस ग्लास से डालूँगी दो ग्लास, ये ज़्यादातर घरों में अवेलेबल होगा, इससे नाप कर दो ग्लास पानी डाल दें। ये देखिए एक ग्लास पानी मैं डाली, दो मैगी मैं बना रही हूँ इसलिए इसमें दो ग्लास पानी डाल रही हूँ। इससे मैगी की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट बनकर तैयार होगी। अच्छे से मिक्स कर दें और अब इसमें पहला बॉयल आने तक ढक के पका लें। इसमें पहला बॉयल आ गया है। अब मैं यहाँ पे दो मैगी डाल दी और इसे कुछ देर इसी तरह पकने दें। कुछ देर तक एक साइड पे पकाने के बाद इसे पलट दें और कुछ देर पकने दें, उसके बाद इसे मिक्स करें। ये देखिए एक मिनट में ही ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है दोनों साइड पे। इस तरह से मिक्स करें, इसे मसालों और सब्जियों के साथ अच्छे से मिला लें। इसमें जो पानी दिख रहा है ये बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं है। इसे बस एक मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाएं, ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी का तैयार होगा। एक से डेढ़ मिनट तक पकाने के बाद ये देखिए परफेक्ट वेजिटेबल masala maggi बनकर तैयार है। इसकी खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। आप इसे फ्लेम को बंद कर दें और गर्मा गर्म परोसें। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।